नमस्कार साथियों। साथियों आज का ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। यदि आपके पास कोई भी प्रॉपर्टी आपने खरीदी है या आप खरीदने जा रहे हैं, रजिस्ट्री करवाने जा रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बेहद ज़रूरी है साथियों। क्यों साथियों, यहाँ पे मेरे सामने ऐसे ऐसे मैटर्स आ रहे हैं, किसी की 30 साल बाद रजिस्ट्री कैंसिल हो रही है, किसी की 8 साल बाद, किसी की 7 साल बाद, कोई रजिस्ट्री के बाद कब्जा नहीं ले रहा है। क्यों? एडवोकेट और आपके बिल्डर की वजह से। और कई लोगों को ये भी नहीं पता कि भाई जो आपने रजिस्ट्री करा ली है वो गलत है ज़मीन की। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ज़मीन खरीदने में ये चेक करें ये किस वजह से रजिस्ट्री कैंसिल हुई और ज़मीन खरीदने पर क्या-क्या चेक करें, ये सेक्शन 98 क्यों चेक करें जिससे जो है ज़मीन इतने समय बाद जो है वो रजिस्ट्रियाँ कैंसिल हो रही। साथियों यहाँ पे देखिए, ठीक है, ये एक नहीं, वन टू, यहाँ पे ये दो मैटर ये हैं, इसके अलावा थ्री फोर चार चार मैटर हैं। पूरी की पूरी ज़मीन ही चली गई, पूरा पैसा बर्बाद हो गया। तो भाई आप अगर ज़मीन खरीद रहे हैं तो थोड़ा बहुत समय दे दीजिए जिससे आपके साथ फ्रॉड ना हो। और मैं तो ये कहता हूँ कि अगर आप ज़मीन खरीद रहे हैं या कोई भी मान लीजिए ज़मीन खरीद चुके हैं, तो मैं तो ये कहता हूँ कि आप हमारे वीडियो देखिए, फैक्ट पे बात करिए, जो भी एडवोकेट वगैरह है फैक्ट पे बात करिए, ठीक है, कानून लीजिए उनसे। अब देखिए मैं आपको बताऊं कि साथियों धारा अट्ठानवे का उल्लंघन करने पर, धारा अट्ठानवे का उल्लंघन करने पर रजिस्ट्रियां कैंसिल हुई। एक नहीं सैकड़ों हजारों रजिस्ट्रियां कैंसिल हुई, सैकड़ों मैटर्स तो हमारे पास आ चुके हैं। चलिए मैं आपको बताता हूं साथियों। और देखिए सबसे पहले तो मैं आपसे यही कहूंगा साथियों कि जब भी आप ज़मीन की रजिस्ट्री करवाते हैं साथियों या करवा चुके हैं, तो कम से कम आप इतना तो चेक करें कि ये ज़मीन जो है ये किस श्रेणी की है, ठीक है, इसका वर्ग क्या है, ठीक है, इसका दाखिल खारिज है कि नहीं, ठीक है, उस पर सभी आदेश, ठीक है ना, आदेश चेक करें। और इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण 80, 143, सेक्शन 98, सेक्शन 76, सेक्शन 116, 117, कोर्ट की कार्रवाइयाँ, ठीक है, ये सारी चीज़ें चेक करें साथियों। ये मैं आपको डराने के लिए नहीं बताता हूँ, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि भाई आप सावधान हो जा रहे हैं। इसके बाद भी देखिए क्या हो रहा है, इसके बाद भी डबल रजिस्ट्री, ठीक है, डबल रजिस्ट्री हो रही है, ठीक है, अंश से अधिक विक्रय हो रहा है, ठीक है ना, अंश से अधिक विक्रय, ठीक है। और कई बार तो भाई नक्शे में मान लीजिए गाटा संख्या छः में आपको रजिस्ट्री करवाई और आपको साथ में थोड़ा सा कब्जा दे दिया बाद में। अब देखिए सब मैटर मैं आपको दिखा रहा हूँ जितने ही बताए जो मेरे पास आप खुद देख सकते हैं अपनी आंखों से, ठीक है। और देखिए इसके बाद भी आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर आप बेहतर से बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहते हैं विशेषज्ञ द्वारा, या आपने कोई ज़मीन खरीद ली है, ठीक है, या खरीदने वाले हैं प्लॉट्स, तो आप ये चेक करवाने जाते हैं, करवाना चाह रहे हैं आप कि ये प्लॉट जो है आपका सही है कि नहीं, ये सरकारी ज़मीन तो नहीं, इस पर डबल रजिस्ट्री तो नहीं, कोई केस वगैरह तो नहीं चल रहा, ये किसी भी यूपीआरसी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र एक्ट का उल्लंघन तो नहीं कर रहा है, ये आप बेहतर तरीके से विशेषज्ञ द्वारा चेक करवा सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथियों मिल जाएगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन को अच्छे से पढ़ लें, उसमें सब कुछ दिया होगा, ठीक है। अब देखिए मैं आपको सबसे पहले बताऊं साथियों कि दो ज़मीनें देखिए, एक ज़मीन ये वाली तो है ये, ठीक है, ये ज़मीन तो साथियों सरकारी है, ठीक है, और ये ज़मीन जो है सेक्शन 98 का उल्लंघन किया। अब ये देखिए क्या हुआ। देखिए साथियों, मैंने कई वीडियोस में बताया है कि भाई जब आप ज़मीन खरीद रहे हो तो सेक्शन 98 जरूर चेक करें, उसके प्रावधानों को जरूर जान लें। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, यानी कि वो ज़मीन एस सी एस टी की नहीं है, ये चेक कर लें, और जो बेच रहा है उसने कभी एस सी एस टी से तो नहीं खरीदी थी। अगर एस सी एस टी की ज़मीन है तो सेक्शन 98 का उस पर आदेश है कि नहीं है। अब आप कहोगे नहीं मैं तो प्लॉट खरीदा हूँ, प्लॉट भी नहीं खरीद सकते हो, सैकड़ों प्लॉट्स खरीद यहाँ पे कैंसिल हुए हैं, ठीक है। क्यों नहीं खरीद सकते? क्योंकि कहीं भी ये नियम नहीं है साथियों कि आप प्लॉट्स भी खरीद लें, ठीक है ना। आप उस पर आवासीय लिखवा देते हो ना, आवासीय का स्टाम्प पे कर दिया कि खरीद सकते हो, और ये एडवोकेट और प्रॉपर्टी डीलर कहते हैं नहीं, एडवोकेट तो आपको बेवकूफ़ बनाते हैं ऑनलाइन वाले। मैं आपको कानून समेत दे सकता हूँ, ठीक है। आप किसी भी तरह फैक्ट पे बात करना चाहते हैं तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, विद प्रूफ ले सकते हैं, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे गाटा संख्या आठ सौ सैंतीस रकबा यहाँ पे दिया है, ऊसर खाते में दर्ज अभिलेख है, सॉरी ये वाला नहीं, ये वाला देखें यहाँ पे, ये वाला है साथियों, ठीक है, जिसमें अट्ठानवे। देखिए यहाँ पे देखिए दिनांक ग्यारह दस उन्नीस सौ निन्यानवे का अवलोकन किया गया, जिसमें देखिए इसमें इसका नाम था, ठीक है, वो मैंने आइडन कर दिया। भूमि गाटा संख्या तीन सौ चौरासी रकबा दो सौ तिरपन का विक्रय पत्र क्रेता, क्रेता का नाम दिया था, के पक्ष में निष्पादित किया गया था, ठीक है, विक्रय पत्र यानी कि बेनामा उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है। उक्त बेनामा के पृष्ठ संख्या चार पर वर्णित है कि क्रेता तथा विक्रेता दोनों अनुसूचित जात के सदस्य हैं, ठीक है। पत्रावली पर क्षेत्रीय लेखपाल की आख्या मांगते हुए क्षेत्रीय लेखपाल को आदेशित किया गया कि क्षेत्रीय लेखपाल द्वारा अपनी आख्या में प्रस्तुत किया गया, जिसमें उसने कहा गया कि ग्राम नाम दिए अनुसूचित जाति के अंतर्गत आते हैं। उपरोक्त सभी साक्ष्यों को क्षेत्रीय लेखपाल की आख्या दिनांक उनतीस नौ दो हज़ार तेईस से स्पष्ट है कि उक्त विक्रय में एक सौ सत्तावन का का ठीक है, जो के साथियों धारा अट्ठानवे, जो अब अब धारा अट्ठानवे है इस समय, ठीक है ना, जमींदारी भूमि व्यवस्था अधिनियम के प्रावधानों के प्रतिकूल है, यानी कि खिलाफ है, ठीक है। लेखपाल आख्या से यह स्पष्ट है कि मूलवादी द्वारा विक्रय लेख यानी कि बैनामा में धारा एक सौ सत्तावन का के प्रावधानों का उल्लंघन हुआ, अतः पुनर्स्थापन प्रार्थना पत्र स्वीकार करते हुए निम्नलिखित आदेश पारित किया जाता है कि ग्राम, तहसील, जनपद खतौनी के खाता संख्या 160 की खसरा संख्या तीन सौ चौरासी नामांतरण आदेश दिनांक, यहाँ पे जो दिनांक थी, निरस्त करते हुए भूमि राज्य सरकार में लगाए जाने हेतु तो सेवा आख्या प्रेषित हो। यानी कि साथियों पूरी जमीन ये राज्य सरकार में चली गई। ये जो जमीन के एरिया था वो था 253। आप समझ सकते हैं इसमें कम से कम 25 से 30 प्लॉट जो है लोगों के बर्बाद हो गए बिल्कुल, ठीक है।
अब चलिए दूसरा देखिए इसी में साथियों, ये वाला, इसमें क्या हुआ, इसमें क्या हुआ कि खतौनी का श्रेणी नंबर, खातेदार का वर्ग, ठीक है, ये चीज़ें चेक नहीं की, उन्होंने ज़मीन खरीद ली भाई, और ये ज़मीन जो है कम से कम नहीं तो 10-15 साल बाद कैंसिल हो रही है। अब देखिए ये भी मैं आपको दिखा दूंगा। देखिए कोई भी आप बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहते हैं, आप ज़मीन खरीद रहे हैं या खरीद चुके हैं, उसका डॉक्यूमेंट्स आप चेक करवाना चाहते हैं कि इस पर कोई विवाद तो नहीं है, सरकारी ज़मीन तो नहीं, तो कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथियों मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे खाता संख्या छः सौ अट्ठावन, गाटा संख्या आठ सौ सैंतीस, रकबा चार हज़ार पचास, समझ सकते हैं चार हज़ार पचास वर्ग मीटर है ये, ठीक है। खातेदारों से निरस्त करते हुए बंदोबस्त श्रेणी में अंकित ग्राम सभा के ऊसर खाते में राजस्व संहिता अड़तीस पाँच पूर्व दर्ज किए जाने का उल्लेख किया जाता है। यानी कि भाई इसमें क्या हुआ, चार हजार पचास वर्ग मीटर जमीन जो है वो ग्राम सभा में दर्ज हो गई भाई, ग्राम सभा में दर्ज। अब समझते हैं इसमें तो, इसमें तो लगभग पचास लोगों के प्लॉट भाई चले गए, पचास लोगों के। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, ग्राम सभा की भूमि सुरक्षित निजी पक्षों को भूमि खुर्द बुर्द करने का उसके परिणाम स्वरूप परिवर्तन से संबंधित करना अति आवश्यक प्रतीत होता है। यानी कि रोक लगाना, बेचने से रोक लगाना, क्योंकि इसमें जो है कम से कम चालीस रजिस्ट्रियां हुई और अभी नहीं दो हज़ार बारह और दो हज़ार चौदह में हुई थी। अब देखिए साथियों, मैं प्रत्येक चीज़ का प्रूफ नहीं दिखाऊंगा, अगर प्रूफ दिखाने लगा तो काफ़ी वीडियो लंबे होंगे और प्रत्येक चीज़ हमें हाइडन करनी पड़ेगी, क्योंकि किसी का गलत चीज़ दिखाना सही नहीं रहेगा, ठीक है ना। अब देखिए, अतः ग्राम तहसील जिला फसली वर्ष, ठीक है, अठारह सौ तेईस चौंतीस, ठीक है, यहाँ पे देखिए आठ सौ सैंतीस रकबा चार हज़ार पचास निजी पक्षों वाद निस्तारित तक भूमि स्वरूप पर परिवर्तन क्रय विक्रय किए जाने में प्रतिबंधित किया जाता है। आदेश की प्रति अभिलेखों में तहसीलदार तथा एसएचओ तथा रजिस्ट्रार सब रजिस्ट्रार लखनऊ कार्रवाई प्रेषित की जाए, ठीक है, दिनांक तेईस दो दो हज़ार तेईस, ठीक है ना। अब इसमें भी वही चले गए तीस तीस प्लॉट। तो भाई अब देखिए इतना ही नहीं साथियों, अब देखिए और भी हमारे पास सैकड़ों मैटर्स ऐसे आते हैं। अब भाई आप लोगों के, आप ही भाई आप में से ही कोई कई भाई होंगे, उन्हीं के मैटर होंगे, ठीक है ना। मैं तो आपसे यही कहूँगा कि भाई आपके इस प्रकार से ना आए, ठीक है ना, आपके साथ धोखाधड़ी ना आए। एक चीज़ साथियों मैं और आपको बता दूं, अगर आप कोई भी कानूनी सलाह, बेहतर से बेहतर डॉक्यूमेंट चेक या फर्जी प्लॉट रजिस्ट्री तो नहीं है वो चेक कराना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। और देखिए अगर आप सीखना चाहते हैं रजिस्ट्री कैसे करें, स्पेशल वीडियो, ठीक है, कोर्ट आदेश पीडीएफ सहित, कमेंट्स में प्रश्नों के जवाब, नए कोर्ट ऑर्डर्स, ड्राफ्टिंग, रजिस्ट्री कैसे लिखें, स्टे के लिए कैसे लिखें, ये सारी चीज़ सकते सीख सकते हैं ओनली फिफ्टी नाइन रुपये में। आप चैनल को साथियों ज्वाइन कर सकते हैं, अभी जाके ज्वाइन करिए, ठीक है। अब देखिए साथियों इसमें क्या हुआ, इसमें साथियों ये हुआ, इस वाले मैटर में वो भी मैं आपको बता दूं, इसमें ये हुआ कि जैसे मान लीजिए ये था गाटा संख्या कौन सा, देखिए गाटा संख्या कौन सा है इसमें चार सौ तिरसठ, ठीक है, वो चार सौ तिरसठ।
जैसे मान लीजिए ये था साथियों गाटा संख्या चार सौ तिरसठ। अब इसमें हुआ क्या, देखिए सोचने वाली बात है। चार सौ तिरसठ में तो करा दी रजिस्ट्री, ठीक है ना, रजिस्ट्री आपको करा दी, और भाई प्रॉपर्टी डीलर यहाँ पे रोड डाल देते हैं, नापते तो है नहीं, और कब्जा दे दिया यहाँ पे सरकारी ज़मीन में, रजिस्ट्री इसमें, कब्जा इसमें। अब जब मकान बनवा लिया बेचारे ने, तो अब चौदह साल बाद नोटिस उसके मकान पर चिपका गए सरकारी ऑफिसर्स। अब देखिए यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं, ये ये मकान पे चस्पा कर दिया, इसलिए ये फोटो इस प्रकार से आई है। अब देखिए क्या है, जरिए नोटिस सूचना किया जाता है कि आप पूरा इसमें दिया गया राष्ट्रीय राजमार्ग के किनारे आवासीय भवन निर्माण किया गया है, जो कि राजस्व सहायता की गाटा संख्या छह सौ चार सौ तिरसठ वन वन फाइव जीरो हेक्टेयर में स्थित है। राजस्व अभिलेखों में यह इमारती वन के रूप में दर्ज है। अतः आपसे निवेदन है कि दो सप्ताह के अंदर अपना निर्माण हटवा लें, वरना जो है इसमें जो है विधिक कार्रवाई की जाएगी और तोड़ दिया जाएगा। स्पष्ट है साथियों, स्पष्ट, ठीक है। मैं जो भी मैं आपको बता रहा हूँ, मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि आप भाई डराएं, मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि आप, आप लोग जो है वो डराएं, इसलिए नहीं बता रहा हूँ। मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप लोगों के साथ कोई भी व्यक्ति धोखाधड़ी न कर सके, ठीक है, कोई भी व्यक्ति धोखाधड़ी न कर सके, ठीक है ना। और देखिए, अगर आपने ज़मीन खरीदी है फिर भी आप डॉक्यूमेंट्स मेरे द्वारा चेक करवा सकते हैं, खरीदी गई ज़मीन सही है कि नहीं, या खरीदना चाहते हैं तो भी आप करवा सकते हैं। कंसल्टेंस जो भी मान लीजिए आप मतलब कंसल्टेंट करना चाहते हैं, सलाह लेना चाहते हैं। अब देखिए साथियों, इसमें क्या हुआ, इसमें इस वाले में देखिए, ये वाला मैटर जो इसमें देख लीजिए क्या हुआ। इसमें क्या हुआ साथियों, जो कि अक्सर 90% कॉलोनियों में हो रहा है, आप लोग पकड़ नहीं पाओगे ना, आप लोग पकड़ नहीं पाओगे। और आप देखिए, आप लोग इतने तो लालची हैं कि आप लोग 10 लाख की ज़मीन ले सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन आप एक हज़ार रुपये मुआयना और जांच पड़ताल में नहीं खर्च कर सकते कि विशेषज्ञ द्वारा चेक करवा लें, ठीक है ना। अब देखिए इसमें क्या हुआ, इसमें हुआ कि प्लॉट भाई, इस प्रॉपर्टी डीलर ने पूरी ज़मीन खरीदी है एक हज़ार वर्ग मीटर, ठीक है, और प्लॉट, प्लॉट काट काट के इधर उधर कब्जा करके प्लॉट जो है प्लॉट काट के बेच दिए बारह सौ वर्ग मीटर। अब लास्ट वाले दो प्लॉट्स का दाखिल खारिज नहीं हुआ, ठीक है, और उनकी रजिस्ट्री भी कैंसिल होगी। अब देखिए क्यों नहीं हुआ, क्या कह रहा है ये देखिए, खतौनी पर इस आशय से किया जाता है विक्रेता द्वारा अंश से अधिक विक्रय किया गया है, इसके पश्चात कोई स्वामित्व अंश ही नहीं बचता है, दाखिली खारिज नहीं करेंगे वो लोग। अब देखिए इसमें अमित बनाम कुमार इंतजार, इंतजार पुत्र मुश्ताक शून्य अंश होने के कारण निरस्त किया जाता है। शून्य अंश भाई होता है तो कैसे वो कर देंगे भाई, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए भाई, ठीक है ना, ये चीज़ ध्यान रखिए आप, ठीक है। और इसी के साथ मैं फिर कहूँगा साथियों, अगर आप कोई बेहतर कानूनी सलाह, कोई भी डॉक्यूमेंट चेक या कोई प्लॉट रजिस्ट्री वगैरह आप करवाने जा रहे हैं, उसका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और रजिस्ट्री वगैरह आप न्यू जूनियर एडवोकेट है तो आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। आप 59 में इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। जब आप ज्वाइन कर लेंगे, स्पेशल मेंबरशिप जब आप ले लेंगे तो वहाँ पे स्पेशल वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिलने लगेंगे, आप बहुत कुछ सीखेंगे, ठीक है जी।